Hello dear D pharma student, हम हमेशा ही थ्योरी एग्ज़ाम में क्या कुछ क्वेश्चन आते हैं, किस टाइप से उसकी प्रिपरेशन करनी है, कैसे उसमें पास होंगे, सारी चीज़ों में हम सिर्फ थ्योरी एग्जामिनेशन की बात करते हैं, जबकि उतना ही इक्वली इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन। क्योंकि यदि आप थ्योरी में पास हो गए और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में फेल हो गए तो भी आपकी जो बैक है वो लग ही जाएगी। इसीलिए दोनों को ही इक्वली हमें इम्पोर्टेंस देना है। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम को भी उतने ही सीरियसली हमें यहाँ पर दिलाना होगा, क्योंकि इसमें भी इक्वली वही हंड्रेड मार्क की ये प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होती है। इट मीन्स हमें सीरियसली प्रैक्टिकल एग्ज़ाम को ध्यान में देना चाहिए। तो आज हम कम्प्लीटली डी फार्मेसी में किस प्रकार से प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होते हैं, क्या कुछ नंबर है, क्या कुछ पैटर्न है इसका, क्या फॉर्मेट है, है ना, किस टाइप से आपको प्रिपरेशन करनी है, और जितने भी डाउट होंगे प्रैक्टिकल रिगार्डिंग आज हम सारी चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश यहाँ पर करेंगे, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप देखेंगे जैसे कि आप थ्योरी एग्जाम में तो अपने मन से कुछ भी मतलब जो कुछ भी आप पढ़ें वो लिख सकते हैं, है ना, बट आपके प्रैक्टिकल एग्जाम में एक्सटर्नल भी आएंगे, आपकी वाइवा वगैरह होगी, उस सारे चीज़ों को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पर आपको ओरल भी आंसर करना होता है, है ना, ओरली आंसर करना होगा। तो वो सारी चीज़ों का आपको ऐसे प्रिपेयर करेंगे, सभी चीज़ों के बारे में हम बारी बारी से बात करते जाएंगे कि आपको किस प्रकार से वहाँ पर आंसर करना होगा, है ना। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कैसा रहता है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का फॉर्मेट। तो देखिए, तो सबसे पहले हम सिलेबस की ओर ही ध्यान देंगे, क्योंकि सिलेबस से आप अच्छे से सिलेबस देख जाएंगे तो आपको समझ भी आ जाएगा कि कैसे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम हो सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे पीसीआई के द्वारा जो दिया गया है फॉर्मेट, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन कैसे कुछ होना चाहिए, है ना। देखेंगे गाइडलाइंस फॉर क्या दिया गया है प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन। तो ये भी कैसे होते हैं, जैसे आपकी थ्योरी की एग्जामिनेशन होती है ना हंड्रेड मार्क की, साथ ही सेशनल और आपके जो एक्सटर्नल एग्जाम है ऐसे करके वो हंड्रेड मार्क के हो जाते हैं। वैसे ही आपकी देखिए थ्योरी के पैटर्न के लिए हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है, आप हमारी प्रीवियस वीडियो में देख सकते हैं थ्योरी एग्जामिनेशन में क्या कुछ पैटर्न रहता है, किस आ, कितने नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, सब चीज़ें हमने वहाँ पर बतलाया हुआ है, है ना। अब यहाँ पर हम प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की बात करेंगे पहले। तो आप देखेंगे ये जो आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है वो भी क्या होगा, आपके 80 मार्क का होगा, ठीक है। और जो 20 मार्क है वो क्या होगा, इंटरनल होगा, आपके कॉलेज के द्वारा आपको प्रोवाइड किया जाएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पर जो 80 मार्क है वो किस टाइप से डिवाइडेड है, इसके बारे में हम बारी बारी से बात करते हैं। और ये क्या कुछ है, क्योंकि देखिए आप जैसे कि अभी जस्ट टेन प्लस टू से होकर आए होंगे, है ना, तो आपको ज़रूर से अब जैसे कि इसमें वर्ड आया सिनॉप्सिस, तो ये सिनॉप्सिस होता है क्या है, कैसे टाइप के क्वेश्चंस इसमें आएंगे, इस टाइप के आपको ज़रूर से यहाँ पर क्वेश्चंस आपके मन में अराइज होते होंगे, है ना। तो इन इन सभी चीज़ों का यहाँ पर मैं आपको सॉल्यूशन यहाँ पर देंगे, ठीक है। चलिए, तो सिनॉप्सिस यहाँ पर लिखा गया सिनॉप्सिस कितने नंबर का होगा, टेन नंबर का होगा। तो इसमें किस टाइप से क्वेश्चन आते हो सकते हैं, सिनॉप्सिस में आपको क्या कर दिया जाए, जैसे आपने देखा होगा आपके जो थ्योरी एग्जामिनेशन में है ना, थ्योरी एग्जामिनेशन में जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन वाले, शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन आए थे, याद करिए, जैसे कि टू मार्क या थ्री मार्क के, जैसे कह लीजिए है ना, थ्री मार्क के क्वेश्चन आए थे जहाँ पर आपने शॉर्ट आंसर लिखा था। तो यहाँ पर भी इस दस मार्क को वैसे ही डिवाइड कर दिया जाए, है ना। हो सकता है यहाँ पर वो आपके फिर टीचर पे डिपेंड करता है, हो सकता है वो दस नंबर के पूरे एक क्वेश्चन ही दे दे या फिर पाँच पाँच नंबर के दो क्वेश्चन दे सकते हैं, है ना। तो इस टाइप से वो डिवाइड करके क्वेश्चन यहाँ पर देंगे, है ना। यहाँ पर आपको लिखना होगा, जैसे आपने थ्योरी में लिखा था वैसे ही इनको आपको क्या करना होगा, आपको कॉपी मिलेगी, जैसे कि आपके थ्योरी एग्जाम में आपको कॉपी मिलती है वैसे ही प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए भी वैसी ही कॉपी दी जाएगी, है ना। अब उसमें फिर आपको ये जो सिनॉप्सिस है उनका फिर आपको आंसर अच्छे से लिखना होगा, जो कि टोटल टेन नंबर के होंगे। और ये किस टाइप से क्वेश्चन हो सकते हैं, बहुत ही टू द पॉइंट. यदि जैसे कि आपका जितना भी अभी अभी मैं आपको दिखलाऊंगी भी सिलेबस कि फार्मास्यूटिक्स, फार्माकोग्नोसी जितना भी आप स्टडी करते हैं उन सब का प्रैक्टिकल जो पार्ट भी आपके सिलेबस में दिया गया है, जिसको आपको ज़रूर से चेक करना चाहिए प्रैक्टिकल के लिए, है ना। तो उसमें अब जैसे प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में दिया गया है तो हम सपोज करते हैं फार्माकोग्नोसी की ही बात कर लेते हैं, है ना। तो फार्माकोग्नोसी में आपने जैसे कि स्टडी किया होगा सेन्ना के बारे में ही, ठीक है। तो आपके सिनॉप्सिस में दिया दिया जाएगा कि सेन्ना का आप मॉर्फोलॉजी पूरा अच्छे से लिखिए, है ना। हो सकता है माइक्रोस्कोपी आपने यदि स्टडी किया हो तो माइक्रोस्कोपी के बारे में दे दिए, या फिर सिर्फ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट पूछ दिया जाए और इसके साथ में बायोलॉजिकल सोर्स पूछ दिया जाए, ठीक है। तो ये सिनॉप्सिस होगा जो आपके जस्ट आपको ऐसा लगेगा यदि आपने थ्योरी में अच्छे से स्टडी कर लिया है ना तो आपको सिनॉप्सिस में कोई भी मुश्किल नहीं जाने वाली। ईजिली से आप सिनॉप्सिस को क्लियर मतलब कि अच्छा रैंक उसमें नंबर आप अच्छे से गेन वहाँ पर कर लेंगे, क्योंकि आपका वही है थ्योरी में जो आपने स्टडी किया है वही चीज़ें यहाँ पर पूछी जाती है जनरली सिनॉप्सिस में। ओके, इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। और देखिए इसके बाद है, अब नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, जो कि दस नंबर की बात हो गई। अब आते हैं मेजर, जो कि क्या है आपका एक्सपेरिमेंट, जहाँ पर फिफ्टी मार्क दिया गया है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या कुछ टाइप का होता है एक्सपेरिमेंट, इसकी बात करेंगे। कैसे कैसे एक्सपेरिमेंट होते हैं, जैसे आप अभी अपना प्रैक्टिकल कर रहे होंगे, ध्यान दीजिएगा सभी ऑब्जेक्ट को आप ज़रूर से अच्छे से स्टडी किया करें, है ना। ऑब्जेक्ट से ही मेनली ऑब्जेक्ट का ही क्वेश्चन आता है, है ना। ऑब्जेक्ट आपको ध्यान में रखना चाहिए कि क्या आपने प्रिपेयर किया है। तो जैसे कि एक्सपेरिमेंट में इसको जनरली टू टाइप से डिवाइड कर दिया जाता है, एक होता है आपका मेजर प्रैक्टिकल और एक होता है आपका माइनर प्रैक्टिकल, ठीक है। मेजर और माइनर दो प्रैक्टिकल होते हैं। तो जहाँ पर मेजर मीन्स आपने जो लॉन्ग टाइम का, ठीक है, जिसका प्रोसीजर बहुत ही बड़ा हो, ठीक है, प्रोसीजर आपको याद रखना होगा इन सभी का। प्रोसीजर आप जितने भी ऑब्जेक्ट आपके जो कॉलेज में किए गए हैं उनको आप अच्छे से प्रोसीजर को टू द पॉइंट याद रखिएगा, है ना। तो देखिए इनका प्रोसीजर जिनका लॉन्ग होगा वो मेजर प्रैक्टिकल हो गए, है ना। तो यहाँ पर जैसे कि दिया गया है फिफ्टी Mark का होना है तो ये आपको थर्टी का कर दिया जाएगा और ये आपको कर दिया जाएगा माइनर ट्वेंटी का। माइनर मीन्स जो कि छोटे प्रैक्टिकल होंगे, है ना। आपने ज़रूर से प्रिपेयर किया होगा अपने मेजर और माइनर। अब जैसे कि कोग्नोसी की हम बात कर रहे हैं तो आपको पूरा मेजर में माइक्रोस्कोपी दे दिया जाएगा, है ना, पूरा माइक्रोस्कोपी उसका स्टडी करना है। और जो माइनर होगा उसमें केवल मॉर्फोलॉजी को किया जाएगा। मॉर्फोलॉजी क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। वैसे सूटिक्स में, है ना, सूटिक्स में जैसे आपने टेबलेट बनाया होगा, इमल्सन बनाया होगा, सस्पेंशन बनाया होगा, तो उनके रिगार्डिंग यहाँ पर चीज़ें आएंगी, है ना। जो भी चीज़ें आप अपने लैब में आपने प्रिपेयर किया है, अभी सिलेबस भी हम लोग आगे देखते जाएंगे तो और भी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी, है ना। तो यहाँ पर देखिए उनको आपको किस टाइप से लिखना होगा, तो पहले आपको लिखना होगा जैसे कि आपका ये आंसर है, ठीक है, आंसर कॉपी है। तो यहाँ पर आप पहले ऑब्जेक्टिव लिखेंगे, क्या कुछ ऑब्जेक्ट है, तो टू द प्रिपेयर जो भी कुछ दिया जाएगा आपके एग्जामिनेशन में, है ना, ऑब्जेक्टिव है, उसी को हम एम भी कह सकते हैं ना, एम या ऑब्जेक्टिव। उसके बाद आपको यहाँ पर फिर उसका किस टाइप से प्रोसीजर है, मेनली क्या होता है जब कभी भी हम लोग Practical Exam दिलाते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है प्रोसीजर, ठीक है, प्रोसीजर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको आपको अच्छे से लिखना होगा। प्रोसीजर लिख लेंगे, फिर आपको रिजल्ट कैलकुलेशन वगैरह आगे फिर लिखनी होगी। तो बिना रिजल्ट के आप कभी भी इसे ऐसा छोड़िएगा नहीं, क्या कुछ कंक्लूजन है, रिजल्ट है, वो ज़रूर से आपको यहाँ पर लिखना होगा अंत में, ठीक है, जो कुछ भी आपका रिजल्ट आता है। तो यहाँ बात हो गई हमारे मेजर और माइनर सब्जेक्ट की भाई, है ना, जिसमें आपको देखिए जो मेजर होगा उसमें ज़्यादा नंबर के रहेंगे और माइनर कम नंबर के यहाँ पर रहने वाले हैं, है ना। और पूरे आपके प्रैक्टिकल सिलेबस से ही आएंगे, कोई कुछ बाहर से नहीं रहेगा, तो उसकी कोई टेंशन भी नहीं है। उसके बाद है आपका यहाँ पर ये अब चीज़ें क्लियर हो गई कि पचास नंबर से क्या कुछ आ सकते हैं, कैसे हमको लिखना होगा अपने आंसर में। अब बात करेंगे वाइवा, ठीक है, जो कि है दस नंबर का, है ना। अब वाइवा मीन्स यहाँ पर ओरली पूछा जाएगा, जैसे कि और क्या कुछ क्वेश्चन आ सकता है। अब देखिए आपको एक्सटर्नल कोई आएंगे, आपके आपके कॉलेज से नहीं रहेंगे, वाइवा के लिए जनरली दूसरे कॉलेज से एक्सटर्नल आते हैं टीचर्स, है ना। तो ऑब्वियसली बात है उस जब कभी भी हम दूसरे टीचर्स के और साथ रहते हैं तो हमें और भी ज़्यादा फियर फील होने लगता है। तो सबसे पहले तो आपको इसका फियर होना ही नहीं चाहिए, है ना, आपको कॉन्फिडेंट होकर आंसर करना है, चाहे वो कुछ भी पूछे। वैसे कोई भी कठिन क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, बहुत ही सिंपल रहेगा। हो सकता है ज़्यादातर जो प्रेजेंट में होता है, जो आपने एक्सपेरिमेंट किया होगा, आपको जो भी मेजर और माइनर मिला होगा ऑब्जेक्ट, उसी के रिगार्डिंग पूछ सकते हैं। इसीलिए कहा हमने कि रिजल्ट को अच्छे से ध्यान दीजिएगा। हो सकता है आपको डायरेक्टली पूछा जाए कि क्या कुछ रिजल्ट था उसे एक्सप्लेन कर दीजिए, क्या कुछ ऑब्जेक्ट था जो कि है आपके, है ना। तो इंस्टेंट जो आंसर दे सकें ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना। हो सकता है आपके लैब के बारे में पूछ लिया जाए कि जैसे कि बात कर लें वाइवा में और क्या-क्या पूछे जाएंगे, आपको प्रिपेयर करना है। तो आप ज़रूर से अपने लैब में क्या-क्या देखते होंगे, जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं, तो पूछ लेंगे कि आपके कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट आपने यूज़ किया है जब आपने फार्मास्यूटिक्स के प्रैक्टिकल लैब में, है ना, जो भी प्रैक्टिकल रहेगा आपका फार्माकोग्नोसी में क्या स्टडी किया, ये सारी चीज़ें बस मीन्स जो जनरल जो आप आंसर कर सकें। और आप मीन्स ये है कि जो आसपास की चीज़ें हैं, जैसे इंस्ट्रूमेंट की बात कर लिए ना, इनके बारे में पूछ लिया जाएगा, है ना, कुछ क्या कुछ रिजल्ट रहा, क्या कुछ मेजर, मीन्स आप अवेयर हैं कि नहीं इन चीज़ों से, बस वही पूछा जाएगा, कोई एक्स्ट्रा और हार्ड चीज़ें नहीं पूछी जाती जिसमें आपको बहुत लंबा चौड़ा आंसर करना हो, टू द पॉइंट यहाँ पर आंसर रहता है, ठीक है। और ये प्रैक्टिकल से ही क्वेश्चन मेनली आएंगे। हो सकता है जैसे कि आ, ये भी पूछ सकते हैं, जैसे आप कोग्नोसी की हम जब एग्जांपल दे रहे थे तो उसका सिनोनिम ही पूछ लिया जाएगा, जिसका भी आपका मेजर प्रैक्टिकल आपने किया है, है ना, क्योंकि वहाँ पर आप आपने मेजर प्रैक्टिकल में जैसे कि आपका आ गया था सेन्ना, तो हो सकता है सेन्ना के बारे में जब आपने अच्छे से प्रैक्टिकल किया वहाँ पर एक्सपेरिमेंट में, तो आपको उन्हीं के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन बनाकर पूछ दे, है ना। कभी कभी तो ये होता है कि ऑल बस आपके सिर्फ कॉन्फिडेंस को चेक करने के लिए, वाइवा क्या है, सिर्फ आपके कॉन्फिडेंस लेवल की आपने हाँ इसको अच्छे से परफॉर्म किया है कि नहीं, यही बस जानने के लिए क्या किया जाता है, सिंपल सा क्वेश्चन आपका नाम ही पूछ लिया जाएगा। तो इसमें बिल्कुल भी नहीं घबराना है, आपका जब वाइवा होगा बिल्कुल भी नहीं घबराना, उसमें कॉन्फिडेंट रहिए, शांति से जो भी कुछ पूछे। अब जैसे नहीं भी पता है, चलिए कि आपको उसका आंसर नहीं पता है तो आप घुमाने की कोशिश नहीं करिए, क्योंकि जो एक्सटर्नल है वो आसानी से वो चीज़ें पकड़ लेगा, है ना। ऐसे ही स्टूडेंट्स उनके पास हज़ारों उन्होंने देखे हैं। तो स्मार्ट ज़्यादा बनने की कोशिश ना करके, मीन्स कब उनको मैनिपुलेट ना करके आप सिंपली सॉरी कह दीजिए, वो भी अच्छी बात है, है ना। तो यहाँ पर आपको टू द पॉइंट आंसर करना है, कोई भी घुमाना नहीं है, टाइम वेस्ट उनका भी नहीं करना है, क्योंकि बहुत से जो एक्सटर्नल के टीचर होते हैं वो अपने टाइम के पाबंद होते हैं, तो यदि आप उनको घुमाएंगे तो हो सकता है और भी कम कम नंबर दे दें, है ना। तो उससे अच्छा सॉरी बोलकर और जितना पता हो उतना बताने की कम से कम कोशिश करनी है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ तक वाइवा की आपकी टेंशन ख़त्म। आगे बढ़ें, अब एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि है प्रैक्टिकल रिकॉर्ड, जिसके लिए आपको टेन नंबर मिलते हैं। जो आपको अभी जितने भी प्रैक्टिकल कराए जा रहे हैं उसका आपने कॉपी बनाया होगा प्रैक्टिकल रिकॉर्ड, और मैक्सिमम स्टूडेंट प्रैक्टिकल रिकॉर्ड को सीरियसली नहीं लेते, जो उनकी मेजर गलती है ना। प्रैक्टिकल रिकॉर्ड बहुत अच्छे से आपको मेंटेन करना है, कवर लगा कर अच्छे से मेंटेन रखना है, है ना। पूरे जितने भी ऑब्जेक्ट हुए हैं वो इंडेक्स में पूरे होने चाहिए, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले जो इंटर एक्सटर्नल आएगा वो इंडेक्स ही आपका चेक करता है कि आपने कौन से डेट में कौन सा प्रोसीजर है वो किया है, है ना। तो उसे आप लोग पूरा मेंटेन रखिएगा इंडेक्स को प्रैक्टिकल रिकॉर्ड में, है ना, अच्छे से कवर लगा कर रखिए और सारी चीज़ों को कंप्लीट कर दीजिए, है ना। डेट वाइज आप लोग जो भी डेट में आपने किया है जो भी प्रैक्टिकल, तो उसको आपने रिकॉर्ड में पूरी तरीके से अच्छे से लिखना है, है ना। कोई भी चीज़ें मिस हुई तो फिर वहाँ पर आपके नंबर कट हो जाएंगे। तो देखिए, रहने को पूरा आपका जो ये एटी Mark का है बताया, जो कि क्या है पूरे प्रैक्टिकल में, और जो आपके ट्वेंटी Mark रहेंगे वो इंटरनल रहने वाले हैं, जो कि कॉलेज आपको प्रोवाइड करे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये भी एट्टी Mark बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हमने किसमें देखा था, थ्योरी में, है ना, वहाँ तो आप कुछ भी करके रट के ला लेंगे, है ना, पर यहाँ पे आपको परफॉर्म करना है, तो ये भी आपके लिए क्या है, एक अच्छा टास्क है। वहाँ पर परफॉर्म करके आपको करना होगा कि क्या कुछ आपने उस दिन किया था, है ना, आप उसको रट भी नहीं सकते। जैसे आपने एक महीने पहले कोई प्रोसीजर को किया है, उस प्रोसीजर को याद रख सकते हैं, पर उस दिन क्या कुछ आपने किया, क्या कुछ जाना, वो चीज़ें मतलब कि आपको इसीलिए अच्छे से आप उस चीज़ सभी प्रैक्टिकल को ध्यान में रखें, है ना, क्योंकि थ्योरी तो आप रट के आंसर लिख सकते हैं, पर प्रैक्टिकल को आपको परफॉर्म वहाँ पर करना होता है, इसीलिए इसको भी सीरियसली लेना है। और इसमें भी आपको अच्छे से जब आप, क्योंकि देखिए Mark तो दोनों के जुड़ेंगे ना, आपका परसेंट तभी जाके इंक्रीज होगा जब ये दोनों थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों में ही आप क्या करेंगे, अच्छे से परफॉर्म करेंगे, है ना। तो आपको इस प्रकार से देखिए अब आपको I think doubt clear हो गए होंगे, और जो भी इसके रिगार्डिंग प्रैक्टिकल के रिगार्डिंग और कुछ भी डाउट होगा तो ज़रूर से आप कमेंट कर सकते हैं। ज़रूर से फिर हम नेक्स्ट वीडियो में ये जो जितने भी डाउट होंगे आपको हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, डाउट क्लियर करने का कोशिश करेंगे, चाहे प्रैक्टिकल रिगार्डिंग हो या थ्योरी रिगार्डिंग या कुछ भी। अब देखिए चलिए हम लोग थोड़ा सा सिलेबस देख लेते हैं कि कहाँ पर आपको सिलेबस मिलेगा, ठीक है। ये जो पीडीएफ है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, डिप्लोमा का, और ये ऑफिशियल सिलेबस रहने वाला है, ठीक है, ऑफिशियल सिलेबस है पीसीआई के द्वारा, तो ये आपको आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, link इसका आप डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। अब हम लोग चलते हैं, देखिए प्रैक्टिकल आपको कहाँ पे मिलेगा। जैसे कि देखिए फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट ईयर की बात करें तो पहले आपको थ्योरी दिया गया है, नीचे में आप देखेंगे फार्मास्यूटिक्स प्रैक्टिकल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जितने भी प्रैक्टिकल आपको करने हैं ये सभी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं कि लिनीमेंट है, जेल है, टेबलेट है, जो भी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रिपेयर करनी है, स्टेजेस है जैसे टेबलेट मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, प्रोसेस, प्रोसेस के, तो सभी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं जो जो प्रैक्टिकल आपको करनी होंगी और आपके कॉलेज में जो जो कराई, कराई जानी चाहिए, है ना। तो उसी प्रकार यहाँ पे फार्मास्यूटिक्स का आपको मिला, वैसे ही आप नीचे जाएंगे तो पहले आपको जैसे कि केमिस्ट्री की थ्योरी दी गई है और वैसे ही नीचे आगे जाएंगे तो इनका प्रैक्टिकल दिया कि क्या कुछ सिंथेसिस करना है आपको लैब में। देखिए ये मिल गया, ये है पूरा आपका एक्सपेरिमेंट्स कि आपको लिमिट टेस्ट करना है जैसे कि केमिस्ट्री में, है ना। और ये इसी से फिर देखिए ये आपका सिलेबस, मैं हमेशा कहूँगी आप सिलेबस ज़रूर से देख के जाएं, क्योंकि जैसे वाइवा की बात हुई तो वाइवा में भी डायरेक्टली सिलेबस से क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि लिमिट आपके सिलेबस में लिमिट टेस्ट में कौन-कौन से जो आपके लगे हैं उनका आपने लिमिट टेस्ट करना है, है ना। तो यहाँ पे चार चीज़ें दी गई है, chloride, sulphate, iron, heavy metals, है ना। तो ये सारी चीज़ें बस टू द पॉइंट रहती है, पर आपको पूछ ली जाएंगी, इसलिए सिलेबस ज़रूर से देखा करिए आप, और इसके लिए आप देख सकते हैं, ठीक है। ये सारे सिलेबस ज़रूर से आपको नोट डाउन कर लेने चाहिए और ये आपको ध्यान में रखने होंगे। वैसे ही सारे सब्जेक्ट के थ्योरी के बाद सिलेबस दिए गए हैं, ज़रूर से चेक यहाँ पर कर सकते हैं आप। तो I think अब आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि किस प्रकार से आपके प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होने वाले हैं डी फार्मेसी में, और ये इक्वली इंपॉर्टेंट है जैसे कि थ्योरी एग्जामिनेशन होते हैं, तो ज़रूर से आपको इसमें भी अच्छे से परफॉर्म करना चाहिए। इसी प्रकार के कोई भी आपको और डी फार्मेसी रिगार्डिंग या फिर फार्मेसी रिगार्डिंग कोई भी आपको यहाँ पर डाउट हो, है ना, या फिर आपको कुछ भी प्रिपरेशन के लिए वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी कि आपकी हर तरीके से हेल्प की जाए। तो मिलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट लेक्चर में। All the best.